इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं imo का profile photo change kaise kare, imo ka dp change kaise kare. दोस्तों अगर आप भी ईमो का इस्तेमाल करते हैं और आप अपना जो है डीपी को, अवतार को चेंज करना चाहते हैं और अगर आपको पता नहीं है ईमो का फ़ोटो कैसे चेंज किया जाता है तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel info tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ईमो का profile photo यानी कि imo ka dp को चेंज करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपने ईमो का dp को यानी कि profile photo को चेंज कर सकते हैं। ईमो का फोटो चेंज करने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ईमो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे आने के बाद ऊपर के साइड में जो आपको प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आने के बाद डायरेक्ट आपको अपने नाम पर यहाँ पर एक बार जो है क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं डायरेक्ट आप अगर यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे कहीं पे भी चेंज करने का ऑप्शन नहीं आता है। यहाँ पे आपको नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, शेयर का और एडिट का। यहाँ पे सिंपली आपको एडिट वाला जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं फिर से आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे काफ़ी सारा सेटिंग है। मुझे अपना फ़ोटो को चेंज करना है, डीपी को बदलना है, तो यहाँ पे ऊपर के साइड में अवतार जो लिखा हुआ है इसके बगल में जो फोटो है इस पर हम क्लिक करेंगे। आपको भी इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं आपको जो डीपी होगा, जो फोटो होगा वो जो है यहाँ पे दिख जाएगा। मुझे इस फोटो को बदलना है, चेंज करना है, तो सिंपली हम क्या करेंगे, ऊपर के साइड में जो आपको कैमरा का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन आ जाएगा। डायरेक्ट यहाँ पे आप कोई भी अवतार जो है लगा सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कोई भी सेलेक्ट करके आप यहाँ पे जो है अपना अवतार लगा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं यहाँ पे फ़ोटो लगाना अपना खुद का, तो यहाँ पे जो है सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करके डायरेक्ट आप फ़ोटो मोबाइल फ़ोन से खींच के लगा सकते हैं अपने डीपी में, अपने profile photo में कुछ इस प्रकार से। लेकिन अगर आप चाहते हैं आप अपने गैलरी से कोई डीपी लगाना, कोई फ़ोटो लगाना, तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे के साइड में जो ऑप्शन देखने को मिलता है चूज़ फ्रॉम एल्बम, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आने के बाद जो भी फ़ोटो आप अपना डीपी में लगाना चाहते हैं उस फोटो पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपका गैलरी का सब का सब फोटो आ जाता है। आप अपने हिसाब से इसको जूम कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे ओके का जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करते आपका जो ईमो का profile photo है यानी कि डीपी है वो चेंज हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा ईमो का फोटो यहाँ पे चेंज हो गया। और दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप भी imo ka dp को चेंज कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइए। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।